हेलो दोस्तों कैसो आप तो आप जैसा की मेरा थमनेल देखकर आयो तो प्लीज इस वीडियो पर बने रहे हैं और आपसे एक रिक्वेस्ट अगर वीडियो अच्छा ना लगी तो जैसा मैं थमनेल में डाला हुआ है आप वीडियो को डिसलाइक करके तो मुझे अंसस्क्राइ दोस्तों अप प्लीज वीडियो पूरा सुरू से लेकर आज तक देखना है तो दोस्तों हमको सीटी नहीं लगानी है जैसे कि आप आलू देख रहे हो हम लोगो को नॉर्मली भगोने में आलू करम करने हैं और दस से पंद्रा बीस मिट लग सकते हैं आपको लेगेना आपक हुआ है । इतनी ही आपको रखने हैं दिख सकते आप आपको सिटी नहीं लगाना है अलू गई जाएगा तो फिर वो क्यक्सर नहीं आघा कर देख सबकें दोस्तों तो इसी तरीके से हमको मसल मसल के इंको बारिक करना पड़ैगा दूस्तों हमें इसको पराई करना है हमने बिल्कुल हलवाई वाली श्ट्याल मनाना दोसे दो आपको और छिलके इसलिए मेरे ने अटाए कि छिलकों का टेस्ट आता है हलवाई की सब्जी होती है लंगर वाली उसमें छिलके रहते हैं अगर आप चाहो तो नहीं नौर्मली छिलके अटागे भी वाल सकते हो यह दोस्त इसे चम्मच एक चम्मच हल्दी पाउडर अगर चम्मच के लागव धनिया पाउडर और यह कस्मरी लाल मिर्चे दोस्तों यह चम्मच है अच्छी तरीके से मैस कर लेना है इसको है देखे दोस्तों हमारा मैस हो चुका है तो दोस्तों इसको फ्राइज निंग और इसको लाइस इस्टेज फ्राई करना दोस्तों बिल्कुल अलवाई टेक्ट बता रहा हो आपको मैं जिस्ता कि अलवाई लोग करते हैं दोस्तों मैंने इसको बहुत ही आप विस्वास नहीं करोगे मैं समझाओं दोसों से जादा वार बना चुक हूँ चार-पांच साथ हो गया मुझे फानरी लेकिन मैंने इसका सुलीशन दूण दोस्तों अभी यह अपने दही है इसके साथ मसाले जो एड़ थे उसको अच्छी तरीके से मिला देने हैं है और वाद में भी थोड़ी-थोड़ी मातरह में यह मसाले दयुला के डाले हैं बाद में लेकिन अभी तो पिलाल कि आपको यसी में डाल ला हैं जो नो हमने इसको मेस्ट कर लिया तब उबलते हुए आलू को अभी भी गरम हो रहे हैं और आपको जो आच है ना इसको मीडियम फ्लैम पर रखना है देखिए हम अच्छी के परेसे मिला लेते हैं तो दोस्तों देखिए उपाल आने लगा है अब हमने एक मिर्ची लिए दो मिर्ची हैं दोस्तों कुटी हुई और लगवग दो इंच के लगवा अद्रक है कूट लिया है हमने इसको कलवत्ते से इससे बहुत अच्छी खुस्भू आती है और साथ में दोस्तों यह सौंफ का पाउडर यह एक चमच के लवक्त था यह दोस्तों देखिए चमच गरम मसाला है अब इसे अच्छी तरीके से हम लोग मिला लेंगे अब अच्छी कुद्बूब आ रही है सब्सक्राइब दोस्तों अभी इसमें ओयल का तुमने यूस किया ही नहीं है फिर फाइनली इसना अच्छा लग रहा कि अभी मना खालें दोस्तों वाल आने लगा काफी तेजी से अब इसे हम अच्छी तरीके से मेस कर लें जो चुकिए दोस्तों मैं सूथी गये तब तक हम सरस्व का तेल लेते हैं दोस्तों तो एक बडा चमत सरस्व का तेल है थोड़ा सा वो डाल लिया हमें लो खो बोकी कराई का यूस करें ओकिर यूस जो भी है हमारे फ्राई होंगे उसमें लोए का एक टेस्ट होता है दोस्तों जो भी बहुत अच्छा आता है जिया ले लिया है तो समने एक चमत फिर से मिर्सी लिए तो कुटके डाल दी है अधरक ले लिए हमने एक इंच के लगवा अब इनको मिला देंगे और साथ में चार से पास केजपत्ते दोस्तों को फ्लैम इसकी बहुत दीरे कर देनी है क्योंकि लोग की खड़ाई बहुत जल्दी हीट पकड़ती है Q august दोस्तों यह हमने देखिए थोड़ा सा बॉयल पानी इसमें फ़ूरा सामने देड़ से पिंच देड़ पिंच के लगवा हमने इसंफाई डाली है और इसमें डाल देंगahhसर लिए सबजी हमारी जो उबल रही है इसरी डालते हैं हमें याद रखना ही हींग को प्राई नहीं करना है तेल में क्योंकि हलवाई लोग ऐसा ही करते हैं और हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सब्जी में तो देखिए हमारे जो प्रेश पत्ते बगरा जीरा बगरा हो चुके हैं तो यह देखिए दोस्तों हम मिर्ची लिए घर वाली तीकी और आदी चम्मच के लगवग हर्दी है और एक चम्मच धनिया पॉल को फिर से डाला जो धनिया इसमें दोस्तों पहले वे मिने डेट डाला था अभी एक डालना इसे पेस्ट आया था वह मसाले जले नहीं इसके लिए मैंने पाई डाल दिया आदे कि लवगव अब यह पांस मिट की लिए रवक इसको हम घरी आज पर तयार होने रहेंगे दोस्तों हमने कसूरी मती डाल दिया और फिर से आधी चम्मच और विसले हम अच्छी तरीके से बिलाते रहेंगे दोस्तों जिससे चिपके ना कि यह नमक डाल दिया दोस्तों स्वाद के पूरिंगे देड़ चमश डाला है आप इतना खाते उतना डाले है कि अच्छी कुद्बू आ रही है दोस्तों सर्सों को तेल में और बहुत अच्छा स्वाद बनता है आप शाओ रिभाइन भी डाल सकते हो गी भी डाल सकते हो लेकित मैं आपको सलिष्ट करूँ है दोस्तों हो गया हमारे पांच मिटके लगवक अब यह हम सारा इसमें डाल द देंगे ताकि यह मसाला अच्छी तरीके से सब्जी पर अपनी पकड़ मना लें इसका फ्लेवर जो है वो सब्जी में आ जाए मिशला तो रहेंगे अच्छी रुष्बू आ रही है इस स्टेज पर आपको यह लगया कि इस्तियार नहीं होगा ऐसा लगया कि अभी ही सर्व सब्सक्राइब कर लिया जाए लेकिन अभी हमको पांच मिट और उतना है तो देखिए हमारी सब्जी तो तैयार हुई चुकी है अब घारनिस सरना हमें से बंद कर लेते हैं कि हैसो हरी धनिया स्रद्धान उसार डालिए जतना आप खाते हो वैसे मेरे साब से धनिया का फ्ल जरू करना आपका दिन सुब्राइब खुश रहो दोस्तों